अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you science class 8। आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 9 Salts का फर्स्ट Lecture About Salts। तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। Chapter number 9 Salts। So the first lecture is about salts कि Salts जो हैं वो बेसिकली होते क्या हैं, किस तरह से बनते हैं, ठीक है, इनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, इनकी फॉर्मेशन किस तरह से होती है। तो आज ये हम इस लेक्चर में स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम Salts की कुछ प्रॉपर्टीज अगर हम स्टडी करें तो Salts जो हैं वो सॉलिड फॉर्म में मौजूद होते हैं, ठीक है। इसके अलावा इनका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो भी काफ़ी हाई होता है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन मीन्स कि कुछ Salts के अंदर जो है वो small amount of water present होता है जो कि क्रिस्टल्स बना देते हैं, ठीक है। तो उस चीज को हम कहते हैं water of crystallization and the water contained in salt crystals is called water of crystallization. Clear? ठीक है, I hope आपको ये समझ आ गया होगा कि वो सॉल्ट जिनमें small amount of water present होता है वो वाटर जो है वो क्रिस्टल्स बना देते हैं और उस चीज को फिर हम कहते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम स्टडी करें तो Salts आर सोल्यूबल। कुछ Salts जो हैं वो इस तरह के होते हैं कि जो वो पानी में इजीली सोल्यूबल हो जाते हैं, जैसे कि हम घर में भी हम नमक इस्तेमाल करते हैं that is NaCl, ठीक है, वो भी अगर हम घर में उसको पानी में डिजोल्व करें तो वो इजीली वो डिजोल्व हो जाता है, ठीक है। लेकिन कुछ Salts जो होते हैं that are slightly soluble, means कि वो कुछ सोल्यूबल हो जाते हैं और वो कुछ जो है वो सोल्यूबल नहीं होते। और लास्ट वन इज इनसॉल्यूबल, कुछ Salts ऐसे होते हैं कि जो बिल्कुल ही डिजोल्व नहीं होते, ठीक है। तो ये थी कुछ प्रॉपर्टीज। अब हम पढ़ते हैं कि सॉल्ट जो है वो बेसिकली बनता किस तरह से। तो आपने पढ़ा होगा जब एसिड और बेस आपस में मिल जाते हैं तो इनके मिलने से सॉल्ट फॉर्म होता है, ठीक है, इनके मिलने से सॉल्ट फॉर्म होता है और साथ ही कुछ वाटर भी एवेपोरेट होता है, ठीक है। अब अगर हम इसका रिएक्शन स्टडी करें तो एसिड और बेस जब मिल जाते हैं तो इनके मिलने से क्या बन जाता है, सॉल्ट बनता है प्लस वाटर बन जाता है। क्लियर? अब हम इसको स्टडी करते हैं by taking an example like acid जो है हमने यहां पर ले लिया HCl that is hydrogen chloride, base यहां पर ले लिया NaOH that is sodium hydroxide, ठीक है। अब जब ये एसिड और बेस आपस में मिल जाएंगे तो क्या होगा, NaCl फॉर्म हो जाएगा, that is sodium chloride salt. Okay, अब अगर हम यहां से देखें तो Na बेसिकली बेस से आया और Cl जो है वो बेसिकली एसिड से आया है, तो इन दोनों ने आपस में मिलकर, ठीक है, इन दोनों ने आपस में मिलकर क्या बना दिया, सॉल्ट बना दिया, विच इज NaCl। और अब हम देखें तो यहां पर एक हाइड्रोजन है, यहां पर हाइड्रोक्साइड आयन है, जब ये इसके साथ मिल जाएगा तो वो H2O बना, बना देगा, दैट इज वाटर। ठीक है, तो ये चीज क्लियर हो गया कि जब एसिड और बेस आपस में मिल जाते हैं तो इनके मिलने से क्या बन रहा है, सॉल्ट बन रहा है और साथ वाटर बन रहा है। क्लियर? आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अब हम इसकी डेफिनेशन स्टडी करते हैं। A salt is any compound formed by neutralizing an acid with base or an alkali. ठीक है, सॉल्ट एक ऐसा कंपाउंड है जो कि फॉर्म होता है जब एसिड और बेस आपस में मिलकर न्यूट्रलाइज हो जाएं या एसिड और अल्कली जो है वो आपस में मिलकर उसको न्यूट्रलाइज बना दें, तो एक न्यू कंपाउंड जो बनता है that is salt. I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं इसको फर्दर स्टडी करने के लिए। जी, the next topic is naming of salt, कि अब हम सॉल्ट को हम नेम किस तरह से देते हैं। ठीक है, तो that is, uh, the name of a salt has two parts. इसके दो पार्ट्स होते हैं। The first part comes from the base. ठीक है, अब जैसे हमने प्रीवियस एग्जांपल हमने अभी स्टडी की तो उसी को हम डिस्कस करते हैं। लाइक उसमें हमने बेस लिया था NaOH, उसने कहा सॉल्ट का जो पहला नाम आएगा वो बेस से आएगा, that is Na sodium. Okay, and the second part comes from acid. तो जो हमने एसिड यूज किया था दैट इज HCl। ठीक है, तो इसका जो सेकंड पार्ट है वो नेम जो है वो यहां से आ जाएगा, दैट इज Cl क्लोराइड. ठीक है, तो इस तरह से सोडियम और क्लोराइड जो है वो आपस में मिलकर इसका नाम बना देंगे। यहां से हो जाएगा सोडियम और ये हो जाएगा क्लोराइड, ठीक है, विच इज NaCl। ठीक है, तो ये दोनों आपस में मिलकर इस तरह से एक नेम बना देंगे, that is sodium chloride which is NaCl। ठीक है, अब यहां से क्लियर हो गया आपको कि फर्स्ट पार्ट हम कहां से ले रहे हैं, बेस से ले रहे हैं। बेस क्या था हमारे पास, NaOH। तो फर्स्ट पार्ट हमने ले लिया बेस से, that is sodium, first name.
Second part comes from the acid. Acid क्या था? HCl, hydrogen chloride. यहां से हमने क्लोराइड लिया, ठीक है, तो सोडियम क्लोराइड एक नाम बन गया सॉल्ट का। तो आपने हमेशा ये चीज याद रखनी है, हम हमेशा एक सॉल्ट का जो पहला पार्ट है, सॉल्ट का अगर हमने नेम, अ, डिजाइन करना हो तो उसका जो फर्स्ट पार्ट है वो हमेशा हम किससे लेंगे? बेस से लेंगे, ठीक है। और जो सेकंड पार्ट है वो हम किससे लेंगे? वो हम एसिड से लेंगे, ठीक है। और इस तरह से उनको मिलाकर एक नाम बना देंगे, दैट इज सोडियम क्लोराइड, ठीक है। अब हम फर्दर अगर एग्जांपल स्टडी करें तो यहाँ पर एक और सॉल्ट है, दैट इज कैल्शियम क्लोराइड, ठीक है। अब सेम ऐसे ही कैल्शियम जो है वो बेसिकली एक बेस से लिया गया है और क्लोराइड जो है वो बेसिकली एक एसिड से लिया गया है, ठीक है। तो सेम अगर ऐसे ही हम नेक्स्ट बात करें दैट इज मैग्नीशियम सल्फेट, ठीक है। मैग्नीशियम सल्फेट में मैग्नीशियम जो है वो बेस से लिया गया है और सल्फेट जो है वो एक एसिड से लिया गया है। तो इसका एक और नाम भी है दैट इज एप्सम सॉल्ट, ठीक है, क्लियर। अभी हम इसको फर्दर स्टडी करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि मैग्नीशियम और सल्फेट जो है वो किस तरह से हम बात कर रहे हैं। बेसिकली सल्फेट जो है that is from, uh, taken from sulphuric acid H two S O four, ठीक है। अब एक एसिड से सल्फेट आएगा और वो आकर मिल जाएगा मैग्नीशियम के साथ, तो इस तरह से एक सॉल्ट बन जाता है मैग्नीशियम सल्फेट, जिसका पहला जो नाम है मैग्नीशियम वो किसी बेस से लिया गया है और, अ, सल्फेट जो है वो एक एसिड से लिया गया है, दैट इज सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। तो वहां से सल्फेट जो है वो लेकर और मैग्नीशियम सल्फेट एक सॉल्ट बना दिया। इसका एक और नाम भी होता है दैट इज एप्सम सॉल्ट, क्लियर। अभी हमने NaCl डिस्कस किया था कि वो किस तरह से उसका नाम जो है वो बन रहा है, और कॉपर सल्फेट सेम ऐसे कॉपर जो है वो भी एक, अ, बेस और यहाँ सल्फेट जो है वो एक एसिड जो है वो मिलकर आपस में एक नाम बना देंगे that is copper sulphate. Clear. I hope आपको ये चीज समझ आ गई होगी कि हम किसी भी सॉल्ट का नेम हम किस तरह से डिजाइन करते हैं। हम हमेशा उसका फर्स्ट पार्ट जो है वो हम लेते हैं किसी बेस से और जो सेकंड पार्ट है वो हम लेते हैं किसी एसिड से। Clear. Now the method of salt formation, कि एक सॉल्ट जो है बेसिकली हम बनाते कैसे हैं उसको। अब आपकी बुक में एग्जांपल दी गई है, उसने कहा कि एक बीकर में आप एक अल्कली ले लें, अल्कली या बेस आप एक बीकर में ले लें, और सिमिलरली एक ट्यूब में आप एसिड ले लें, लेकिन एसिड की क्वांटिटी इतनी हो कि वो इस अल्कली को न्यूट्रलाइज कर दे, ना बहुत ज्यादा हो ना बहुत कम हो, ठीक है, इतनी होनी चाहिए कि वो इस एसिड को न्यूट्रलाइज कर दे। अब जैसे ही हम इस एसिड को इसमें डालेंगे तो होगा क्या कि ये सारा जो अल्कली है वो क्या होगा, वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा।
ठीक है, अब जैसे ही वो न्यूट्रलाइज होगा तो आपने करना ये है कि आपने फिर जो इस लिक्विड में जो भी आपके पास सोल्यूशन जो बाकी बच जाएगा उस सोल्यूशन को आपने पोर कर देना है एक बेसन के अंदर। ठीक है, ये एक हमारे पास बेसन है जिसमें आपने सोल्यूशन को पोर कर देना है। अब वो सोल्यूशन जब इस बेसन में आ जाएगा, इस बेसन को फिर फर्दर आपने हीट करना है। ठीक है, let's suppose कि यहाँ हमारे पास ये सारा सॉल्यूशन जो है वो आ गया। अब जब फर्दर हम इसको हीट करेंगे, उसके हीट करने से क्या होगा, जितना भी इसके अंदर वाटर होगा वो एवेपोरेट हो जाएगा और जो रिमेनिंग चीज जो बच जाएगी that is salt. Clear? I hope आपको समझ आ गया होगा कि हम करते क्या हैं, हम एसिड और बेस या फिर अल्कली इनको आपस में मिला देते हैं। जब मिलाएंगे तो उससे क्या होगा कि वो चीज़ न्यूट्रलाइज हो जाएगी और जब वो न्यूट्रलाइज हो जाएगी तो उस सोल्यूशन को फिर हम डाल देंगे एक बेसिन के अंदर। उस बेसिन को फर्दर हम हीट करेंगे और उसमें जितना भी पानी होगा वो एवेपोरेट हो जाएगा और जो रिमेनिंग चीज़ रह जाएगी उसमें that is salt. I hope आपको क्लियर हो गया कि सॉल्ट जो है वो किस तरह से बनता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ इसको फर्दर स्टडी करने के लिए। जी, so acids and metal, acid का मेटल के साथ क्या लिंक है, एक रिएक्शन से हम स्टडी करते हैं कि जब एसिड और मेटल आपस में मिल जाते हैं तो इनके मिलने से होता क्या है, एक मेटल सॉल्ट फॉर्म होता है प्लस हाइड्रोजन गैस जो है वो एवेपोरेट हो जाती है। क्लियर? एसिड और मेटल के मिलने से क्या फॉर्म हो रहा है, मेटल सॉल्ट फॉर्म हो रहा है प्लस हाइड्रोजन गैस जो है वो एवेपोरेट हो जाती है। अब इसको फर्दर देखें तो metal corrodes when chemical attacks on it. एक मेटल जो है उसको जंग लग जाता है, ठीक है, जैसे ही उसके ऊपर कोई केमिकल अटैक करता है। अब नॉर्मली वाटर और एयर भी कोरोजन कॉज करते हैं। एक मेटल के ऊपर अगर वाटर और एयर का लिंक हो उसके साथ तो उसकी वजह से भी कोरोजन कॉज हो जाती है, ठीक है। लेकिन अगर हम एक केमिकल की बात करें कि लाइक एक एसिड की बात करें, अगर आप एसिड को मेटल के साथ रिएक्ट करवा दें तो उससे भी सॉल्ट प्रोड्यूस हो जाता है और बेसिकली वहां पर वो मेटल क्या हो जाता है, वो कोरोड हो जाता है, उस पर जंग लग जाता है और एक और कंपाउंड जो फॉर्म होता है वहां पर उसे हम कहेंगे मेटल सॉल्ट। क्लियर? आपको अब स्क्रीन पर एक नेल शो हो रहा है, ठीक है, ये एक स्टील आयरन का नेल है जो कि बिल्कुल अभी न्यू है और आपको ये बिल्कुल नीट एंड क्लीन आपको ये नज़र आ रहा है, ठीक है। अब इसी नेल को हमने डिप कर दिया एक एसिड के अंदर फॉर अ वीक, एक हफ्ते तक इसको हमने डिप कर दिया किसमें, एक एसिड के अंदर।
अब होगा क्या कि एक हफ्ते के बाद अब आप देख सकते हैं कि ये जो नेल है इस पर जंग लग चुका है, ठीक है, इस पर जंग लग चुका है। अब जो इसके ऊपर जो एक चीज फॉर्म हो चुकी है दैट इज मेटल सॉल्ट, ठीक है, और साथ साथ हाइड्रोजन गैस भी एवेपोरेट हो जाएगी। तो हाइड्रोजन गैस जो है क्योंकि वो कलरलेस होती है और, अ, हाइड्रोजन गैस का कोई स्मेल नहीं होती, ठीक है, तो इसलिए वो हमें नज़र नहीं आएगी, लेकिन हाइड्रोजन गैस जो है वो भी इसके साथ जो है वो एवेपोरेट हो जाएगी। क्लियर? अब हम एक टेस्ट करते हैं हाइड्रोजन का। अब क्योंकि हाइड्रोजन गैस जो है वो तो कलरलेस है, उसका कोई कलर नहीं है, ना उसकी कोई स्मेल है, तो आप ये किस तरह से, अ, फाइंड आउट करेंगे कि इस बीकर में या इस फ्लास्क में या इस ट्यूब में हाइड्रोजन गैस प्रेजेंट है। अब बेसिकली हमने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसमें हमने एक ट्यूब के अंदर हमने एक हाइड्रोजन गैस जो है वो मौजूद है। अब हालांकि हमें नहीं पता कि इसमें हाइड्रोजन गैस है या नहीं, क्योंकि वो कलरलेस है और उसकी कोई स्मेल भी नहीं है। तो यहाँ पर एक मेटल का पीस जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, एक लाइटेड स्प्लिंट जो है वो इसके पास लेकर आएंगे। लाइटेड स्प्लिंट, लाइटेड स्प्लिंट क्या होता है बेसिकली? ग्लोइंग लाइक स्प्लिंट होता है, ठीक है। इसको बस आप सिर्फ लेकर आना होता है आपने इसके पास, और इसको आपने जस्ट एक ब्लो करना होता है और उसके बाद फौरन से ही इसको आप हटा लें, उसको आप बंद कर दें बेशक, ठीक है। जस्ट एक लाइटेड स्प्लिंट जो है वो हमने यहाँ इसके पास हम लेकर आएंगे। होगा क्या कि जैसे ही हम इसके पास लेकर आएंगे एक पॉप सा साउंड आ जाएगा, एक पॉप सा साउंड जनरेट होगा, ठीक है, और उससे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर हाइड्रोजन गैस जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। तो इस तरह से आप हाइड्रोजन को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं बाकी कलरलेस गैसेस के साथ। जैसे कि बाकी कलरलेस गैसेस कौन सी हैं? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। आप हाइड्रोजन को इन सब गैसेस से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू, क्योंकि इस एक्सपेरिमेंट में क्या हो रहा है, एक पॉप से साउंड जनरेट हो रहा है जो कि सिर्फ हाइड्रोजन के साथ ही ऐसा हो सकता है कि वो ही वो पॉप साउंड जनरेट करता है, बाकी कोई भी गैस ये पॉप साउंड जनरेट नहीं करती। सो दैट्स वाई हम ये, अ, हाइड्रोजन को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं बाकी जितनी भी कलरलेस गैसेस हैं। क्लियर? अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर एक और रिएक्शन स्टडी करने के लिए। So the reaction between zinc and sulphuric acid, ठीक है। अब हम एक रिएक्शन आपको नजर आ रहा होगा that is zinc plus sulphuric acid. जब ये मिल जाएंगे, इनके मिलने से क्या होगा, जिंक सल्फेट फॉर्म हो जाएगा, प्लस इसके रिजल्ट में हाइड्रोजन गैस जो है वो एवेपोरेट हो जाएगी, ठीक है। अब ये सब किस तरह से होगा, लाइक हमने यहां पर डिस्कस किया कि ये एक जिंक है, ठीक है, जिंक का एक मॉलिक्यूल है, plus sulphuric acid. Sulphuric acid का फॉर्मूला क्या होता है, that is H two S O four. तो ये यहाँ पर एच टू है और ये एस ओ फोर, मतलब कि इसके साथ जो फोर आपको, अ, सर्कल्स नजर, नजर आ रहे हैं, तो ये ऑक्सीजन के फोर मॉलिक्यूल्स हैं इसमें अटैच्ड हैं। क्लियर? तो ये बन गया एच टू एस ओ फोर। अब जब फर्दर रिएक्ट करेंगे तो होगा क्या कि जिंक सल्फेट फॉर्म हो जाएगा, यहां से जिंक आ जाएगा और इधर से सल्फेट आ जाएगा, तो इस तरह से ये जिंक सल्फेट फॉर्म हो जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं कि ये जिंक और ये सल्फेट, ठीक है, इस तरह से जिंक सल्फेट फॉर्म हो गया और ये जो हाइड्रोजन गैस थी ये यहाँ पर एवेपोरेट हो जाएगी। क्लियर? अब हम एक फॉर्मेशन डिस्कस करते हैं कि किस तरह से बन रहा है, ठीक है। तो एक जिंक के पीसेस जो हैं, जिंक मेटल के जो पीसेस हैं, वो आपने एक एसिड में डिप कर देने हैं, ठीक है, एक सल्फ्यूरिक एसिड में डिप कर देने हैं। अब जैसे ही हम इसको डिप करेंगे उसके अंदर, ठीक है, तो इसके रिजल्ट में होगा क्या कि हाइड्रोजन गैस जो है वो बबल्स की फॉर्म में बाहर निकलना शुरू हो जाएगी। जैसे ही वो बबल्स ख़त्म हो जाएंगे, दैट्स मीन कि रिएक्शन जो है वो कंप्लीट हो चुका है, अब फर्दर बबल्स जनरेट नहीं होंगे। फिर हम क्या करेंगे कि उसमें जितने भी जिंक के पीसेस जो कि अनरिएक्टेड हैं, जो रिएक्ट नहीं हुए, ठीक है, उसको हम फिल्टर आउट कर लेंगे, उसको हम रिमूव कर लेंगे बाय फिल्ट्रेशन। क्लियर? अब वो जिंक के पीसेस आपने रिमूव कर लिए, अब एक सोल्यूशन आपके पास रह गया जिसमें, अ, जिंक जो है वो एसिड के अंदर जब रिएक्ट हुआ था तो वो सोल्यूशन सारा उसके अंदर प्रेजेंट है। उसको फर्दर फिर हम हीट करेंगे और हीट इस तरह से करेंगे कि उसमें जितना भी पानी है वो एवेपोरेट हो जाए और जो रिमेनिंग एक वाइट सा कंपाउंड जो है वो उसमें रह जाएगा, and that white compound is the zinc sulphate which is salt. Clear? ठीक है, तो इस तरह से एक मेटल सॉल्ट जो है वो बन जाएगा आपके पास। आई होप आपको ये लेक्चर समझ आ गया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में इसको हम फर्दर डिस्कस करेंगे। सो टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।